नमस्कार दोस्तों, संस्कृत vagishwari कक्षा में आपका फिर से स्वागत है और मैं हूं pratibha arya. दोस्तों, UGC NET और सेट के परीक्षाओं के लिए हमारे प्रश्न उत्तरों के अभ्यास श्रृंखलाएं चल रही है। इसके अंतर्गत आज ही हमारा चौथा वीडियो है। इसके अंतर्गत हम वर्ष 2018 के जुलाई वाले पेपर के कुछ प्रश्नों को हल करेंगे, जो कि हर एक प्रश्न में पूछे जाने वाले कॉमन प्रश्न हैं। तो आइए उनका हम अभ्यास करें ताकि जो 30 टू 40% सिलेबस है, जो कि बार-बार रिपीट होता है, बार-बार रिपीट होता है, हम उनका अभ्यास कर सकें। दोस्तों, इससे पहले ये कहना चाहूँगी कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए और अगर आपको जानकारी उपयोगी लगती है तो इसे शेयर भी ज़रूर करें। सबसे पहला प्रश्न है, शाखायन शाखायाः संबंधः वर्तते। वेद की शाखाओं से संबंधित ये प्रश्न है, जिसका सही उत्तर आपको बताना है। सही उत्तर आएगा इसमें बी, ऋग्वेद से संबंधित शाखा है शांखायन। एक और शाखा इसकी है जो कि मांडुकायन है, ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है। अगला प्रश्न आता है, ये श्रोत सूत्रों से संबंधित है। हर एक वेद के कल्प श्रोत सूत्र होते हैं। इन्होंने पूछा है कि द्राह्यायन श्रोत सूत्रम कस्य वेदस्य विद्यते, तो इसका सही उत्तर आ जाएगा डी, सामवेदस्य। किस किस वेद का ये सूत्र है? द्राह्यायन श्रोत सूत्र सामवेद का। अगला प्रश्न आता है, एतद्वचो जरितर्मापि मृष्ठा आयत्ते घोषानुरक्ता युगानि इति मंत्रांशो वर्तते। ये एक मंत्र का अंश है, आपको बताना है कि किस संवाद सूक्त से है। जितने भी यहाँ पर चार विकल्प दिए हैं वे सभी विकल्प संवाद सूक्तों के हैं। संवाद के माध्यम से हमारे ऋषियों की परंपरा रही है ज्ञान देने की। अगर आप महाभाष्य देखेंगे वो भी संवाद शैली में है। सबसे पहले विश्व के सबसे पहले साहित्य वेदों में भी संवाद शैली को अपनाया गया था, जिसमें निम्नलिखित ये संवाद शैलियाँ हैं। आपको बताना है कि ये मंत्र जो है ये इनमें से किस सूक्त का है। सही उत्तर आपको बता देती हूँ, बहुत ही सरल है ये, विश्वामित्र नदी सूक्त है। हालांकि संवाद सूक्त मैंने पढ़ाया नहीं है, लेकिन ये प्रश्न बहुत ही सरल है, आप समझ सकते हैं इससे। अगला प्रश्न है जो कि उचित विकल्प मिलाने संबंधी है। ये कहते हैं कि अधस्तनेषु उचित संबंध युतम विकल्पम चिनुत। अब ये मंत्र के थोड़े-थोड़े अंश दे रखे हैं और पीछे पूछा हुआ है कि इसमें कौन से सूक्त से हैं, किस देवता के विषय में ये कहा गया है। सबसे पहले यो रंध्रस्य चोदिता यह कृशस्य, क्या ये सही है इंद्र देवता का? दूसरा आता है राजंतमध्वराणाम गोपामृतस्य दीदिवम। फिर आता है विश्वम प्रतीची सप्रथः उदस्थात। फिर आता है अहम सुवे पितरमस्य मूर्धन। तो सही उत्तर इसमें आ जाएगा, हमने पहले भी पढ़ा है, यो रंध्रस्य चोदिता, यानी कि वो जो है वो सभी को प्रेरित करने वाला है और मुख्य रूप से जो सोमरस बनाता है उनको प्रेरित करने वाला है ये। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न पांच, यो वाधते ददाति सुनरम वसु, अत्र वाधते वाघते पदस्य को अर्थ, वाघते पद का अर्थ बताना है प्रश्न पांच में। सही अर्थ इसमें आएगा दोस्तों यज्ञकर्त्रे, यज्ञकर्ता के लिए यहाँ पर कहा गया है। यो वाधते ददाति सुनरम वसु, वसु कहते हैं धनों को, जो यज्ञकर्ता के लिए धनों को देता है, इस प्रकार से। अगला प्रश्न आता है, नामाख्याताभ्याम वियुक्ता अपि उपसर्गाः वाचकाः भवन्तीति कः मन्यते। ये निरुक्त संबंधी एक बात कही गई है इसमें। नाम आख्यात उपसर्ग निखात, ये चार प्रकार के चत्वारि पद जातानि इस प्रकार से कहते हैं। उसी से कुछ संबंधित ये है। आपको बताना है कि ये जो लाइन कही गई है ये निम्न में से किस विद्वान की है। सही उत्तर आ जाएगा इसमें गार्ग्य। गार्ग्य किनकी है? गार्ग्य। अगला प्रश्न हम देखते हैं, प्रश्न सात, वेदेष्वेव प्रयुज्यते प्रत्ययः, आपको बताना है कौन सा प्रत्यय है। वेद जो शब्द है वेदेशु, इसमें कौन सा प्रयुक्त प्रत्यय है? प्रश्न सात, ये तो बहुत ही सरल है। प्रश्न आएगा अध्ययी, ठीक है। अगला है, यस्मान्न ऋते विजयन्ते इत्यत्र यस्मात् पदेन कः गृह्यते। यस्मान्न ऋते किंचन कर्म क्रियते, इस प्रकार से मंत्र आया करते हैं। तो अब आपको बताना है प्रश्न आठ जो है उसमें कौन से देवता के विषय में बात की जा रही है। सही उत्तर आ जाएगा इसमें इंद्र के विषय में। किसके? यस्मान्न ऋते विजयन्ते, यस्मान न विजयन्ते, यस्मान ऋते न विजयन्ते, जिसके बिना कोई विजय को प्राप्त नहीं होता, ऐसा कौन है? इंद्र है। ठीक है। ऋग्वेदस्य कस्मिन् मंडले विश्वामित्र नदी संवाद सूक्तम विद्यते। देखिए संवाद सूक्त को तो हमें याद करना ही है, साथ ही ये भी देखना है कि एक जो संवाद सूक्त है उसका सूक्त संख्या कौन सा है और कौन सा संवाद सूक्त किस वेद से संबंधित है, ये हमको देखना है। तो सूक्त पूछा है इन्होंने, कौन सा सूक्त है, तो नवा आता है जो कि सी, तृतीय मंडल से। कौन से मंडल में है? तीसरे मंडल में है। फिर आता है प्रश्न दस, ये कहते हैं परिशिष्ट भागम अतिरिच्य निरुक्ते कति अध्यायाः सन्ति। परिष्ट, परिशिष्ट जो भाग होता है उसे छोड़ करके निरुक्त में कितने अध्याय हैं ये आपको बताना है। सही उत्तर आ जाएगा इसका द्वादश। कितने? द्वादश, यानी कि बारह अध्याय हैं।
अब बहुत ही प्रसिद्ध प्रश्न आता है, प्रश्न ग्यारह, प्रचोदयात इति कस्मिन् लकारे रूपम अस्ति, ये आपको बताना है, जो कि बहुत ही सरल है। हमने लकार पढ़ते समय देखा है कि पांच लकार तो हमारे सामान्य जीवन में हम हर बार प्रयोग करते हैं, पांच और लकार हैं। उन पांच लकारों में भी नौ लकार तो ऐसे हैं जो हम वर्तमान में प्रयोग करते हैं, और एक लकार है जो कि केवल वेदों में प्रयुक्त होता है, वो कौन सा लकार है? लेट लकार। लेट लकार में प्रयोग किया गया है ये। भूर्भुवस्व तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्, इस प्रकार से प्रचोदयात है, जो कि प्रेरणा करने के अर्थ में दिया जाता है, अच्छी प्रकार से प्रेरित करने वाला। ठीक है, अगला प्रश्न आता है प्रश्न बारह, स जातो अतिरिच्यत इत्यत्र सह पदेन कः गृह्यते? किस देवता के विषय में कहा गया है? स जातो अतिरिच्यत, जो उत्पन्न होते ही सबसे अधिक था, अतिरिच्यत अधिक था, किसके विषय में कहा गया है? तो इसमें सही उत्तर आ जाएगा जातो एव, उत्पन्न होते ही जो विराट हो गया, ऐसा कौन था? पुरुष। अतिरिच्यता सबसे बढ़कर था, कौन था? वो विराट पुरुष था, जिसे बहुत सारे ऋषियों ने यज्ञ के द्वारा प्राप्त किया था, यज्ञ पुरुष था वो। ठीक है, अगला है प्रश्न तेरह, वैदिक ग्रामर इत्याख्यस्य ग्रंथस्य प्रणेता वैदेशिको विद्वानः कः? ऐसा कौन सा विद्वा, विदेशी विद्वान था जिसने वैदिक ग्रामर ये पुस्तक लिखी थी? बहुत अच्छा प्रश्न है। प्रश्न तेरह, सही उत्तर आएगा इसका ए मैकडॉनल्ड। ठीक है, याद रखिएगा, ये पूछा गया प्रश्न है, बार बार पूछा गया है। यद्यपि ये भी हमारा 2018 का पेपर है, लेकिन फिर भी आपको याद रखना है, ये कई बार पूछा जाता है। अगला प्रश्न हम देखते हैं, प्रश्न चौदह, सामवेदीयाः षडज मध्यम पंचम स्वराः कतमे त्रयी स्वर्य स्वर्ये अंतर्भवन्ति। जो सामवेद में षडज, निषाद, गंधार इत्यादि जो सात स्वरों के विषय में बताए हैं, उन्होंने पूछा है कि कतमे त्रैस्वर्य स्वर्य स्वरे अंतर्भवती, ये पूछा है। तो प्रश्न है, इसका उत्तर आ जाएगा स्वरिते। किस स्वर में होता है? त्रैस्वर्य स्वर्ये, स्वरित में होता है। ठीक है, अगला प्रश्न है, बृहति छंदसी अक्षराणां संख्या विद्यते। बहुत ही सरल प्रश्न है। बृहति गायत्री त्रिष्टुप् जगत्यनुष्टुप् पंक्त्य सह बृहत्युष्णीहाक कुपसूचिभिः शम्यन्तु त्वा, इस प्रकार मंत्र आता है। रुद्री जब हम पढ़ते हैं उसमें हम पढ़ा करते थे सस्वर वाचन में, तो ये देखिए ये बृहति जो छंद है इसमें आपको अक्षरों की संख्या बतानी है। इस मंत्र में सारे वैदिक छंदों के विषय में बता दिया गया है, तो इसमें सही उत्तर आ जाएगा छः। ठीक है, छत्तीस।
अगला प्रश्न हम देखते हैं दोस्तों, प्रश्न सोलह। प्रश्न सोलह कहते हैं कि दर्श पौर्णमासेष्टि याज्ञे अनुयाजानाम संख्या विद्यते। दश पौर्णमास का जो यज्ञ होता है उसमें अनुयाजानाम संख्या पूछी है इसने, कितनी संख्या है भाई? बहुत ही सरल है ये तो, ठीक है। ये होते हैं त्रयः, तीन। अगला प्रश्न है प्रश्न सत्रह, वृक्षस्य नु ते पुरुहूत वयाः इत्यत्र नु विद्यते। नु क्या है? क्या है इसमें नु? ये आपको वेदों में बहुत बार देखने को मिलेगा। सानु नु वापश्यति, ठीक है, इस प्रकार से। प्रश्न सत्रह सही उत्तर आ जाएगा इसमें उपमार्थीय, उपमार्थीय, ठीक है, उपमा के अर्थ में प्रयोग होता है के जैसा, ठीक है। वृक्षस्य नु ते पुरुहूतवयाः। प्रश्न अठारह देखिए, नियतवाचो युक्तयो नियतानुपूर्व्या भवन्ति इति कथनं वर्तते, ये कथन किसका है? प्रश्न अठारह, ये कथन किसका है? सही आ जाएगा औदुम्बरायणस्य, ठीक है। अगला प्रश्न हम देखें, प्रश्न उन्नीस, इसमें कहते हैं कि ऋक् संहितायाः समुपलब्ध भाष्येषु प्रथमो भाष्यकारः विद्यते। ऋक ऋक संहिता जो है, ऋग्वेद की जो संहिता है, उसके उपलब्ध भाष्यों में प्रथम भाष्यकार कौन था, ये आपको बताना है। प्रथम भाष्यकार कौन था? हालांकि सायण के जो भाष्य हैं बहुत ही प्रसिद्ध हैं, लेकिन स्कंद स्वामी इसका प्रथम भाष्य था, ठीक है, भाष्यकार। अगला आता है ऋक प्रातिशाख्यस्य पटल संख्या कियती। वाह, कितना अच्छा प्रश्न है, बताइए। ऋक प्रातिशाख्यस्य पटल संख्या कियती? सही उत्तर आ जाएगा इसमें अठारह। कितनी है भाई? अठारह। अब अगला प्रश्न है, अथर्ववेदेन संबद्धा विद्या शिक्षा का विद्यते। हर एक वेद की अपनी शिक्षा ग्रंथ होते हैं, जैसा कि मैंने आपको शुरू में बताया। आपको बताना है कि अथर्ववेद की शिक्षा का नाम क्या है। अथर्ववेद की शिक्षा का नाम क्या है? सही उत्तर आ जाएगा इसका मांडुकी शिक्षा। क्या नाम आ जाएगा? मांडुकी शिक्षा। अगला प्रश्न है, शिव संकल्प सूक्तम माध्यन्दिन संहितायाम कस्मिन् अध्याये समुपलभ्यते, ये बताना है। शिव संकल्प सूक्त जो है मध्यंदिन शाखा किसकी है? यजुर्वेद की शाखा है। किसकी है? कृष्ण और मध्यंदिन शाखा जो होती है ये यजुर्वेद में पाई जाती है। कस्मिन् अध्याये समुपलभ्यते। शिव संकल्प जो है, शिव संकल्प सूक्त तो आप समझ रहे हैं ना, अधिकतर कर्मकांड में ये प्रयोग किया जाता है। यस्मिन् ऋचः सामयजुंषि यस्मिन् प्रतिष्ठिता रथना भाविवाराः यस्मिंश्चित्तगुं सर्वमोतं प्रजानां तन्मे मनः शिव संकल्पमस्तु। वो वाला है ये शिव संकल्प सूक्त, इसमें आठ नौ मंत्र हैं, ठीक है।
तो ये आपको बताना है कौन सी शाखा से संबंधित है। बहुत ही सरल प्रश्न है। ये है चतुस्त्रिंशे, कितने? चतुस्त्रिंशे, ठीक है। अगला प्रश्न है भर्तृहरि दिशा को ब्रह्मामृतमश्नुते, ये आपको देखना है। भर्तृहरि दिशा को ब्रह्मामृतमश्नुते। प्रश्न तेईस, सही उत्तर बताना है आपको। सही उत्तर आ जाएगा इसमें शब्द प्रवृत्ति तत्वज्ञ, ठीक है। ब्रह्मानंद अश्नुते, ब्रह्मानंद को कौन प्राप्त करता है, किस प्रकार प्राप्त करता है? तो इन्होंने कहा कि शब्द प्रवृत्ति तत्वज्ञ, जो शब्द की प्रवृत्ति को समझते हैं। तो इसमें इन्होंने कहा कि शब्द प्रवृत्ति तत्वज्ञ, ठीक है। अगला प्रश्न पढ़ देती हूँ। परेशाम समाख्येयम मणिरूप्यादि विज्ञानम भर्तृहरि दिशा कस्माज्जायते। प्रश्न चौबीस है, सही उत्तर आ जाएगा इसका। अगला प्र, ये उत्तर आएगा सी, अभ्यासात, ठीक है। अगला प्रश्न है एद धातोः लुंग लकारे प्रथम पुरुष बहुवचने कः प्रयोगः। ये तो सरल है, शब्द रूप तो आपने पढ़े होंगे, सही आएगा इसका एधि शता। लुंग लकार है, लुंग लकार को सामान्यतः हम जो पांच लकार पढ़ते हैं उनमें से नहीं है, ये लुंग लकार है, ठीक है, एधि शता इस प्रकार से। तो आज दोस्तों वेद से संबंधित कुछ खास प्रश्न मैं आपके लिए लेकर के आई थी, और ये प्रश्न ऐसे प्रश्न हैं, इनमें से एक या दो भर्तृहरि जी के जो प्रश्न है ना उसको यदि छोड़ दें तो इसके अतिरिक्त सारे प्रश्न ऐसे हैं जो लगभग हर एक पेपर में आप 2011 से उठा करके देख लीजिए, हर पेपर में इनमें से एक दो एक दो रिपीट होते ही हैं। तो अगर आप ये 25 प्रश्न भी अच्छे से याद करें तो दो चार प्रश्न आपके इनमें से आने तय हैं, ठीक है। या तो ये, ये नहीं तो इनके जैसा जैसे कि ऋग्वेद का पूछा है उसी तरह सामवेद का आपसे गृह्य सूत्र पूछ सकते हैं या फिर आपसे शिक्षा ग्रंथ पूछ सकते हैं, तो बिल्कुल पैटर्न बिल्कुल सेम रहता है। इसलिए कुछ प्रश्न आपके लिए लेकर आती हूँ कुछ चुन करके, जो कि बहुत ही थर्टी परसेंट आपके कोर्स को कवर करते हैं, ठीक है। आपके जो सौ प्रश्न पूछे जाने हैं उनमें से ये पच्चीस प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण हैं और दो हज़ार अठारह में पूछे गए थे। दो हज़ार अठारह तक आते आते पेपर का पैटर्न बहुत ही अच्छा होता जा रहा है, ठीक है। तो उम्मीद है आपको ये प्रश्न पसंद आए होंगे और आपके अभ्यास में ये सहायक हुए होंगे। तो यदि आपको ये प्रश्न अच्छे लगे हैं तो इसे लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए, इसे अपने मित्रों के साथ शेयर भी कीजिए, क्योंकि ये अभ्यास आने वाली परीक्षाओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो फिर मिलते हैं कुछ नए अभ्यासों के साथ UGC NET और सेट की परीक्षाओं के लिए। तब तक आप सभी को धन्यवाद।